जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Akshaya Tritiya साल 2024 में कब मनाई जाएगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे सोना खरीदने का शुभ समय और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या रहेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल jadui totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, Akshaya Tritiya वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। Akshaya Tritiya जिसे आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है, ये दिन बहुत ही शुभ और महत्वपूर्ण होता है। अक्षय शब्द का अर्थ है जिसका कभी क्षय ना हो या जिसका कभी नाश ना हो। ऐसे में मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि यदि व्यक्ति दान, पुण्य, स्नान, यज्ञ, जप आदि जैसे कर्म करे तो इससे मिलने वाले शुभ फलों की कमी में कभी भी क्षय नहीं होता। इसके अलावा Akshaya Tritiya के दिन विशेष तौर पर सोने की खरीदारी करने की मान्यता है। कहा जाता है कि Akshaya Tritiya के दिन यदि सोना खरीदा जाए तो इससे व्यक्ति के जीवन पर माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद, सुख समृद्धि, वैभव आजीवन बना रहता है। दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु जी और लक्ष्मी माता और कुबेर भगवान की पूजा का विधान है। आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार Akshaya Tritiya के दिन जो शुभ कार्य किया जाता है उसका अनंत फल प्राप्त होता है। इस दिन बिना पंचांग देख मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं, क्योंकि इस दिन अभुज मुहूर्त होता है। पुराणों के अनुसार इस दिन पितरों के लिए किया गया तर्पण और दान पुण्य फल देता है। दोस्तों, पौराणिक कथा के अनुसार Akshaya Tritiya के दिन सतयुग और त्रेता युग का प्रारंभ भी हुआ था। ऐसा माना जाता है कि भगवान नारायण परशुराम इसी दिन अवतरित हुए थे। इसके अलावा ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय कुमार का जन्म भी इसी दिन हुआ था और द्वापर युग का समापन इसी दिन माना गया है। इसके अलावा भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा था कि इस दिन किया गया कोई भी नया निर्माण या सांसारिक काम निश्चित शुभ होता है। इसीलिए लोग इस दिन अपनी दुकानों या कारखानों का उद्घाटन करते हैं या नए मकान की नींव या भूमि पूजन भी करवाते हैं। दोस्तों, इस दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके पीले रंग के वस्त्र धारण करें और अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु जी के साथ लक्ष्मी जी की मूर्ति स्थापित करें। उन्हें गंगा जल से स्नान कराएं। विष्णु जी को तुलसी समर्पित करें। पीले फूलों की माला, पुष्प आदि चढ़ाएं। धूप दीप जलाएं और ज्योत जलाएं।
इसके बाद विष्णु सहस्त्रनाम, विष्णु चालीसा या लक्ष्मी चालीसा का पाठ करें। अंत में विष्णु जी और लक्ष्मी जी की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। साथ ही इस दिन गरीबों को खाना खिलाना, दान देना अत्यंत ही पुण्य फलदायी माना गया है। आपको बता दें, इस दिन जल से भरा घड़ा दान करना बहुत ही शुभ होता है। इसके अलावा इस दिन खड़ाऊं, जूता, छाता, गौ, भूमि, स्वर्ण पात्र आदि दान करना पुण्यकारी माना गया है। चलिए जानते हैं कि साल 2024 में Akshaya Tritiya का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि Akshaya Tritiya 10 मई 2024 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी और तृतीया तिथि का प्रारंभ 10 मई 2024 की प्रातःकाल चार बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगी और तृतीया तिथि की समाप्ति 11 मई 2024 की प्रातःकाल दो बजकर पचास मिनट पर होगी। और Akshaya Tritiya के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 10 मई की सुबह पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि छः घंटा चवालीस मिनट की रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।